हेलो गाइज वर्गम बैक टो माई येटेट चैनल आज हम जारे हैं कोतियां बन शनिदें मंदें आप दिल्ली से भी आ सकते हैं आपे आपको पहले दिल्ली से कोशी आना होगा खोशी से आपको राइट लेना होगा अगर आप रेलवे स्टेशन से आते हैं तो रेलवे स्टेशन से शनिदेव का मंदिर के लिए आटो मिलता है आपको वो 20 रुपीज लेगा और आपको शनिदेव मंदिर छोड़ देंगे दोस्तों कहा जाता है कि श्रीकिशन जब छोटे थे तो उनसे मिलने कई देवी देता आये थे उसमें से एक शनिदेव जी थी वह अगर श्रीकिशन में सोचा कि अगर शनिदेव से मिलेंगे तो नंद काउं में उनकी रिष्टी पड़ेगी जो अच्छा नहीं होगा इसलि अब को इसलिए मंदिर दिखा रही हूं यह मंदिर आपको जब आप कोशी पहुचेंगे तो आपको सामने ही आपको शन्देव की मूर्ती दिखेगी और कोशी साप राइट लेंगे तो आपको तीन किलमीटर अभी और जाना होगा वहां सिर्फ आपके वह यात्रा स्टार् तो यहां पर जादा ही भीर होती है आपको परशाद लेना तो मंदिर के भाहर यह ऐसे दुकाने होती है वहां से परशाद ले सकते हैं 20 रुपीज से स्टार्ट है यह मंदिर के भाहर का वियू है देख लीजिए आप सारा बहुत बड़ा मंदिर है जो में मंदिर है वह मैं आपको दिखा देती हूं अभी मंदिर में जाएंगे यह मंदिर का मुख्य दरबार है यहां से स्टार्ट होता है जैसे के आप यह देख रहे हैं जो ग्रील्स बनी हुई है शनिवार को यहां पर जितने भी लोग आते हैं यहां पर लगके लाइन में जाना पड़ता है यहां बीड होती है लाइन में जगह नहीं होती है बल्ट शननिवाल के दिल नहीं तो यहाँ पर बीड़ यह मंदर्श मंदुर्ट जी कि अपिरद से पूजा करें आए यह अम्मियों दिया ज़ल रहे हैं अब कर देख ये शनिदेजी का सबसे प्री है तो उनका जो है वो तेली है सरसो का तो पापा और जीजु चड़ा रहे हैं हम अभी आये तो भीर नहीं थी आप जैसे ही आप देख सकते हैं कि एक दम ही इतनी भीर आ गई थी कि पूछे इमत और अभी हम जब आये थे जब कुछ भी नहीं थे कोई भी लोग नहीं थे हम चारी या पांच लोग थे बस लोग बसमार्ण पांच वजब आप पांच बसमार्ण पांच जब आप झाये थे जब का बढ़ी हैं झाल झाल यहां पेक सरोवर भी हैं जहां पे लोग आके नहा भी सकते हैं इस्त्रियों का अलग है और जैन्सों का अलग है और यहां पे छोटे-छोटे से मंदी भी बने हुए हैं बहुत सारे बहुत इत्प्यारा बना रखे हैं मंदी छोटे-छोटे से हमारी पुझा समाप्त हो गई है यह है मंदिर का एक्जिट केक अब हम जा रहे हैं अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कमेंट करना मत बूलिएगा और कमेंट में जैशेर निदेव जी लिखना मत बूलिएगा थैंक्यू स्थाइब